तो हेलो स्टूडेंट्स, अगर आपको सीए इंटरमीडिएट कोर्स में रजिस्ट्रेशन करना है तो कैसे रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, या नहीं तो आप CA foundation pass करने के बाद, या नहीं तो आप Direct Entry से, आप फाउंडेशन पास नहीं कर पा रहे हो या फाउंडेशन का Exam नहीं देना है, आपको सीधा का सीधा इंटरमीडिएट का Exam देना है, then आप Direct Entry से रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो। ग्रेजुएशन कॉमर्स बैकग्राउंड से 55%, नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड से ग्रेजुएशन से आपको ग्रेजुएशन 60% चाहिए, ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन का बात किया जाए। इसके अलावा आप ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन रूट से भी नहीं लेना चाहते हो, आप कर ही नहीं रहे हो, तो आप सीएस रूट यानी कि सीएस एग्जीक्यूटिव का बोथ ग्रुप या नहीं तो CMA route, CMA intermediate का बोथ ग्रुप क्लियर कर लोगे, आप सीधा का सीधा Direct Entry से सीए इंटरमीडिएट में रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। रजिस्ट्रेशन एक साथ बोथ ग्रुप का होगा, यानी कि एक साथ बोथ ग्रुप का रजिस्ट्रेशन होगा, लेकिन जो भी आपका अटेम्प्ट होगा उस अटेम्प्ट का Exam फॉर्म फिल करना होगा। Exam फॉर्म फिल करते समय आपसे पूछा जाएगा कि आप पहले ग्रुप वन का Exam देना चाहते या ग्रुप टू का या बोथ ग्रुप का, टोटली आप पे डिपेंड करता है। आप पहले ग्रुप टू का भी दे सकते, बाद में ग्रुप वन का, ग्रुप वाइज दोगे तो, या नहीं तो एक साथ बोथ ग्रुप का। डाउट क्लियर हो रहा होगा तो कमेंट बॉक्स में thank you लिखिएगा। अभी सीए इंटरमीडिएट मई 2025 का रजिस्ट्रेशन क्लोज हो चुका है। मई 2025 चाहे फाउंडेशन पास करके या Direct Entry से रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट 1 सितंबर 2024 था। कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है मई 2025 के लिए। हाँ, जो रिपीटर होंगे वो आराम से दे सकते हैं, या जो बच्चे 1 सितंबर 2024 तक रजिस्ट्रेशन कर लिए होंगे वो मई 2025 का Exam दे सकते हैं। लेकिन सितंबर 2025 में Exam देना या जनवरी 2026 में, तो सितंबर 2025 का रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट 1 जनवरी 2025 है, चाहे Direct Entry से या फाउंडेशन पास करके। यानी कि आप Direct Entry से भी रजिस्ट्रेशन कर लोगे 1 जनवरी 2025 तक, then आप सितंबर 2025 के Exam में अपीयर कर सकते हैं, या नहीं तो आप अगर रजिस्ट्रेशन करोगे 1 मई 2025 तक तो आप जनवरी 2026 के Exam में अपीयर कर सकते हैं। रही बात की हर अटेम्प्ट से पहले 2 मंथ पहले करीब exam date, exam form date आता है, वो सारा अपडेट करेगा सिर्फ और सिर्फ Chartered studies. Chartered studies के साथ आपको बने रहना, कैसे रजिस्ट्रेशन करना, फाउंडेशन पास करके या Direct Entry के थ्रू। डिटेल वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चाहे आप सितंबर 2025 के लिए करना चाहो या जनवरी 2025 के लिए, आप आज के डेट में रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। सिंपल सा बात है, 1 जनवरी 2025 तक रजिस्ट्रेशन कर लोगे, आपके पास दोनों ऑप्शन रहेगा, सितंबर 2025 और जनवरी 2026। लेकिन आप 1 जनवरी 2025 के बाद रजिस्ट्रेशन करते हो, then 2 जनवरी से, then सिर्फ और सिर्फ आप जनवरी 2026 में या उसके आने वाला जो आगे का Exam होगा उसमें अपीयर कर सकते हैं। रही बात की आपके exam date, exam form date के बारे में सारा अपडेट मिलेगा इसी चैनल पे, तो चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।